NEET MBBS BDS Admission 2023 Deemed Universe Fees Announced Cut off और Fees के बारे में जानकारी अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें University की 2023-2024 के लिए Cution Fees, Hostel Fees सब कुछ डिकलियर हो चुका है मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि कौन सी Dimmed की कितनी Fees है और साथी साथ ये भी बताऊंगा कि कितनी Marks पर ये Dimmed University मिल सकते हैं यानि कि हम Expected Cut off के बारे में बात करेंगे और Budget के बारे में बात करेंगे कि कितनी Tution Fees आपको Pay करनी पड़ेगी इसमें Dimmed University में Qualifying Marks पर भी Admission मिल जाता है लेकिन Fees काफी ज्यादा होती है जिसके Marks ज्यादा होते हैं कम Fees पर Admission मिलता है जिसके काफी कम Marks होते हैं काफी Budget पर इसमें Admission मिलता है तो अभी हम यहाँ देख लेते हैं कि कौन सी Dimmed में कितने Marks पर, कितने Budget पर हमें College मिल सकती है इस बार के लिए तो मैं जो आपको यहां Cut Of बताऊंगा यह Last Cut Of बताऊंगा तो मैं आपको यहाँ पर यह Last Cut Of बताऊंगा तीनु Rounds का Average First Round में ज्यादा जा सकती है तो Second Round में कम जायेगी तो Last Cut Of क्या रहेगी उसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा तो सबसे पहले हम बात करेंगे KMC मनीपाल की जो अच्छी उनिर्सिटी है अच्छी कोलेज है इंडिया में आज की डेट में 50 दिम्डी उनिर्सिटी हैं और 50 दिम्डी उनिर्सिटी में जिन students के marks कम हैं वो admission ले सकते हैं क्योंकि इसमें domicile free होता है किसी भी state का कोई भी candidate admission ले सकता है या dimmed university private college ही होती है लेकिन इनकी खुद की university होती है इनके under medical college होती है तो dimmed university खुद की university होने से इनके rule regulation खुद के चलते हैं इसमें तो इसमें dimmed university की जो counseling करवाई जाती है वो mcc द्वारा counseling करवाई जाती है mcc द्वारा बाकी सारे government institute की counseling करवाई जाती है लेकिन dimmed university जो private medical college है dimmed university भी उनकी counseling भी mcc द्वारा करवाई जाती है और इनकी 108% seats के लिए करवाई जाती है और यह जो counseling है तीन round की counseling होती है mcc द्वारा first राउंड, सेकंड राउंड, मौपप राउंड और इस्टे वेकनसी राउंड, MCC द्वारा, शोरी डिम्ड द्वारा, खुद के द्वारा कंडेक्ट करवाया जाता है इसमें, तो अगर आप डिम्ड में एड्मिसन लेना चाते हैं, तो MCC के पोर्टल पर आपको अपलाई करन होगा 108% seat के लिए ये counseling होती है इसमें NRI seat भी होती है और domicile free होता है domicile का मतलब कोई भी state का candidate इन में admission ले सकता है तो सबसे पहले हम KMC Manipal की बात करें करनाटका में ये situated है आप सब जानते हैं इसका नाम है KMC Manipal का इसकी जो fees है वो इस साल कोई बड़ोतरी नहीं है इस साल के लिए इसकी fees declare हो चुकी है 17,000,000 fees है इसकी per year की और four years के लिए इसकी fees लगती है इसकी जो last cutoff है 560 रह सकती है first round में हो सकता है ज्यादा cutoff हो लेकिन second round या mop up round तक जो भी है इसकी last cutoff 560 marks तक रह सकती है इसके बाद हमदर्द की बात करें हमदर्द दिली में situated है और इसकी पहले जो fees ती वो 14,000,000 थी अभी इसकी fees 16,000,000 पर year पो गई है ये जो 14 years पहले 5 साल की fees ली जाती थी लेकिन जो अभी 16,000,000 शोरी 16,000,000 है वो four and half years की यानि साड़े चार साल की fees ली जाती है हमदर्द की अभी ये ली जाएगी पहले पहुत साल की ली जाती थी अभी ये साड़े चार साल की fees ली जाएगी 16,000,000 पर year के इसाब से ये जो मैं आपको बता रहा हूँ ये सरफ ट्यूसन फीस ही है फोस्टल वाइ अधर एक्सपेंस कोलेज वाइस डिपेंड करती है ये एक से दो लाग एक्स्ट्रा होती है वो तो 565 मार्क्स पर ये मिल सकती है लास्ट कटोप इसकी रह सकती है 565 फस्ट राउंड में थोड़ी कटोप ज्यादा जा सकती है लेकिन आपको 565 तक ये कोलेज मिल सकता है आगे वाले राउंड में अब बात करें हम हमदर्द का जो मानिवरिटी कोटा है मुसलिम मानिवरिटी की कटोप जा सकती है 470 आलांकि इसकी फीस दोनु कोटा के लिए जो open quota होता है उसके लिए और minority quota होता है उसके लिए same रहती है fees में कोई अंतर नहीं है Symbiosis only girls candidate का college है महराष्टर में situated है इसकी fees 10 lakh per year है और 10% का इसमें increment है 547 marks पर या 545 marks पर ये कटोग जा सकती है last कटोग हो सकता है first round की कटोग थोड़ी ज्यादा हो KMC Mangalore की same fees है जो मनिपाल की fees थी वही फीश है थोड़ा सा hostel fees में अंतर है दोनों में 540 marks पर KMC Mangalore का कुलीस मिल सकता है आपको KMC मनिपाल के बाद मनिपाल टाटा ये भी KMC मनिपाल का ही टाटा के साथ में इसमें collaboration है तो ये जहारखंड में इस्तित है जमसेदपुर में 16,19,000 fees वही पुरानी फीश है इसकी 474 ये कुलेज मिल सकता है नया कुलेज है इसलिए इसकी कटोफ थोड़ी डाउन जाती है इसके बाद में लोनी की बात करें मारास्टर की 17,50,000 इसकी फीश इंक्रीज हो गई है 460 पर ये कुलेज मिल सकता है आपको इसके बाद में हुबली का जो नया कुलेज है करनाटका का जेलेन की ब्रांच है वो पहले जो फीश थी इसकी 14,40,000 थी अभी 16,35,000 हो गई है इसकी फीश इंक्रीज हो गई है 445 पर लास्ट कटोफ रह सकते हैं इसकी के सेगडे करनाटका का 17,56,000 फीश हो गई है 425 पर ये कुलेज मिल सकता है JSS मैसूर ये 19,86,400 इसकी फीश हो चुकी है 430 मार्क्स पर ये मिल सकता है कुलेज जेलेन बेलागवी करनाटका का कुलेज है 7 फीश 18,25,000 हो चुकी है इस साल के लिए तो ये फीश है जेलेन बेलागवी की अब बात करते हम नेक्स्ट में अमरिता कोची की इसका फृदाबाद में भी कैमपस इसी साल से स्टार्ट हो रहा है यानि की फृदाबाद में भी ये कुलेज ओपन हो चुका है और इसी साल से रन हो गया है इसकी फृदाबाद के लिए भी ट्यूशन फीश से में फीज, 395 last cut-off रह सकते हैं, ये last round की cut-off नहीं है, ये last cut-off है, किसी भी round में cut-off रह सकते हैं, इतनी cut-off रहेगी last cut-off, SDU कोलार करनाटका का कोलेज है, 17,60,000 fees, अभी declare नहीं हुई है, नहीं, ये पुराणे फीज है, 365 marks पर ये मिल सकता है आपको, ये नोफवया करनाटका का कोलेज है, इसकी hostel और मैं सब कुछ मिला करके, यानि कि सारा सब कुछ मिला के आपको 22,00,000 पड़ेगा इसमें, hostel, other fees, मैं सब कुछ आ गया, 380 पर मिल सकता है, 380 से थोड़ा डाउन भी जा सकता है, मुस्लिम मानियोरिटी की जो fees है, fees same है, ये भी 370 पर ये close हो सकता है, इसमें वैसे ज्यादा फरक नहीं पड़ता है, लेकिन fees को देखते हुए, इस बार ये भी cut of down जा सकती है, last cut हो, MGM, औरंगाबाद की भी fees, अभी पुरानी fees ही है, शो नहीं हुई है, नई fees, 375 marks पर ये college मिल सकता है, कलिंगा, 18,50,000 fees है, plus 75,000 extra other charges, ये पिछले साल की fees है, 352 पर मिल सकता है ये, BLD, बीजापुर की बात करें, करनाटका की तो 18,00, अभी fees इस साल की डिकलियर हुई नहीं है, 325 पर मिल सकता है, स्री रामचंद्रा चिन्दाई का best institute है, लेकिन fees काफी जादा है, 5 साल तक fees लगते है, 25,00, रुपए, 360 पर ये मिल सकता है, college, SBS, SBKS, जैन minority का गुजराद का college है, वडोद्रा का, 18,75,000 fees साइज की 320 पर मिल सकता है, ये, जैन minority में भी fees same है, ये 165 यानि काफी डाउन जाती है, जैन minority की, मोलाना हरियाना का डेम्डे उनिवर्सिटी है, 17,00, with 10% increment के साथ में, 340 marks पर ये college मिल सकता है आपको, next college की बात करें, स्री सिदार्था टमकूर करनाटका का college है, इसके दो branch हैं, एक टमकूर में हैं, और एक है टी बैगोर में, तो इसकी fees 18,46,000 है, और ये जो last cutoff इसकी रह सकती है, वो 325 cutoff रह सकती है, last cutoff, भारती विद्याफीट हूने की बात करें, तो 23,47,340 रह सकती है, IMS भावनेश्वर अच्छा institute है, 19,60,000 fees काफी ज़्यादा है, लेकिन institute टोप का है, 335 cutoff रह सकती है, fees के कारण इतनी कम cutoff रहती है, अदर्वाइस ये college काफी high rank पर जा सकता है, DRDY पाटिल कोलापूर, मारास्टर का है, 20,60,000 fees है, 320 पर जा सकता है है, टी बैगूर की सैम, तमकूर की fees है, 290 पर ये cutoff जा सकती है, राजा राजेश्वरी बैंगलोरो की 23,00,000 से 275 पर मिल सकता है, BVD सांगली 240 पर मिल सकता है, 22,00,000 इसकी fees है, JLN वर्दा, इसके दो college है, दत्ता fees ही है अभी, जैसे इसकी fees declare हो जाएगी, हम आपको inform कर देंगे, कृष्णा कर्ड की बात करते हैं, 22,50,000 इसकी fees है, और 235 marks पर मिल सकता है, DRDY पाटिल पूने का 25,00,000 fees है, और 5% increment है पर येर का, 225 marks पर ये college मिल सकता है, cutoff इसकी काफी ज्यादा है, मैंने ये last cutoff बताईए है, इसके बाद है, जो स्लेम का college है, तमिल नाडू का, 20,00,000 fees है, 145 पर मिल सकता है, पुडूचेरी का college है, 19,00,000 fees है, 141,000, स्रीबालाजी चिन्नाई का 25,125 marks पर, मिनासी कंचिपुरम का है, 22,50,120 marks पर मिल सकता है, ACS चिन्नाई का 23,00,000 fees है, 125 marks पर मिल सकता है, 22,00,000 की fees पर, इसमें भारत चिन्नाई का है, 23,00,000 fees है, 110,00,000 पर मिल सकता है, VALS, 3 value ये 20,00,500,000, इसकी fees अभी 21,00,000 खोज गई है, 5 साल के लिए, 115 marks पर मिल सकता है, स्री सत्यसाइन चिन्नाई, जो इसकी ब्रंच है, इसमें पुडूचेरी में भी ब्रंच है, वो 22,00,000 इसकी fees है, 110 marks पर मिल सकता है, अमरिता जो फ्रीदाबाद का है, 380 marks पर मिल सकता है, क्योंकि काफी reputated institute है, और 19,00,000 पर येर इसकी fees है, 5 years के लिए fees ली जाती है, लेकिन ये इस तरफ से दिल्ली के पास होने से student इसको काफी like करेंगे, और मैं सोचता हूँ कि इसकी जो last cut off रहेगी, वो 380 के nearby cut off रहने की possibility है, तो ये सारी dimmed के बारे में जानकारी थी, कितने fees हैं इनकी, और कितने marks पर ये मिल सकते हैं college, बाकी जैसे counseling का शुरू हो जाएगा schedule हम आपको inform कर देंगे, अगर आप counseling के बारे में जानकारी लेना चाते हैं, तो हमारी book download कर सकते हैं, उसमें dimmed के बारे में भी हमने पूरी जानकारी दे रखिए, ओल इंडिया कोटा की book में ये सारी facility हैं, 2023 के लिए इसमें हमने च्वाइस list भी दे रखिए, bond वगरा की detail भी दे रखिए, dimmed वगरा की भी पूरी जानकारी दे रखिए हमने, इसके बाद में cut-off दे रखिए है, पिछले चार साल की state कोटा के बारे में भी अच्छी तरह समझाया गया है, और state कोटा के registration process के बारे में भी समझाया गया है, हर एक state के बारे में, और इसमें जो open state है, उसके बारे में भी समझाया गया है, तो मैं सोचता हूँ, यह book आपके लिए काफी helpful रहेगी, आप इसको इस वीडियो के description box से या फिर हमारी website www.chopraeducation.in से download कर सकते हैं, आप हमारी paid service भी ले सकते हैं, तो जैसे ही आप यह download करेंगे, हम आप से संपर्क कर लेंगे, तो यह जानकारी थी dimd के बेरे में, आप हमारे channel को subscribe करके रखें, क्योंकि इस परकार की information हम लेके आते रहते हैं, मिलेंगे नई अपडेट के साथ में नए वीडियो में तब तक के लिए जैखेंगे